नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh public service commission का प्रीवियस ईयर का QUESTION PAPER. इससे पहले भी हमने एक सीरीज़ चलाई है जिसमें हम हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER डिस्कस करते हैं, परंतु आज हम Himachal Pradesh public service commission के पेपर डिस्कस करेंगे। जितने भी क्वेश्चन हैं exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं और आपके रिवीजन में भी ये आपकी हेल्प करेंगे। चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो HPGK का पहला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन है, परंतु हम हिंदी में ही इन क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। अगर कुछ क्वेश्चन हिंदी में समझ नहीं आएगा तो उसको इंग्लिश में भी पढ़ लेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। यहाँ पर जो HPGK का है, किस मुगल सम्राट ने कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद बनवाई थी? कांगड़ा किले के बारे में आपको पता है, कांगड़ा का जो किला है वो बाणगंगा नदी के किनारे स्थित है। एक साइड तो उसके बाणगंगा बहती है और दूसरे साइड उसके माझी नदी बहती है। माझी नदी है एक डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, वो उसके किनारे बहती है कि दोनों ही ब्यास की सहायक नदियाँ हैं। तो अगर बात करें कि कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद किसके द्वारा बनवाई गई थी, तो वो बनवाई गई थी जहांगीर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 63 का ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। जहांगीर ने यह मस्जिद बनवाई थी। क्वेश्चन नंबर 64 है, यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर 64, यूरोप के किस यात्री ने 1783 ईस्वी में, ईस्वी के आसपास नाहन से नूरपुर होते हुए जम्मू की यात्रा की थी? ठीक है, तो ऐसा कौन सा यूरोपियन था जिसकी, जिसने जो था 1783 में जो था वो नाहन से होते हुए नूरपुर की यात्रा की। काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, इस तरह के क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं अक्सर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो है ऑप्शन बी फॉरेस्टर। फॉरेस्टर के द्वारा ये यात्रा जो थी वो की गई थी। और देखो कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कुल्लू की जो वंशावली है उसके ऊपर किसने काम किया था, उसके ऊपर किसने जानकारी दी थी, तो कैप्टन हारकोर्ट के द्वारा जो था वो उसके बारे में जानकारी दी गई थी कुल्लू के बारे में। ठीक है, कुल्लू के बारे में कैप्टन हारकोर्ट ने दी और कनिंघम के द्वारा जो था वो जानकारी दी गई थी कांगड़ा, चंबा, मंडी, सुकेत और नूरपुर राजघरानाओं के बारे में। और फॉस्टर के द्वारा 1783 में विजिट किया गया। विलियम मूरक्राफ्ट ने जो था वो 1820, 1822 में विजिट किया था और मेजर आर्चर ने जो था वो 1829 में जो था वो विजिट किया था। तो ये आप याद रखिएगा, फॉस्टर 1783, विलियम मूरक्राफ्ट 1820-22 और मेजर आर्चर 1829 और कैप्टन हारकोर्ट जो है वो कुल्लू वंशावली के बारे में बताते हैं। तो ये बेसिक सी जानकारी है, यहाँ से आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1850 और 900 ईस्वी के आसपास सुकेत रियासत ने कुल्लू के किस राजा को बंदी बनाया था? देखिए सुकेत रियासत जो थी उन्होंने कुल्लू के एक राजा को बंदी बना लिया था। तो कुल्लू के कौन से राजा थे? ये थे कुल्लू के राजा भूपाल। ऑप्शन सी जो है वो सही उत्तर है। कुल्लू के राजा भूपाल को इनके द्वारा बंदी बना लिया गया था।
अगर राजा भूपाल के बारे में बात करें तो राजा भूपाल जो थे वो सुकेत के राजा वीरसेन के समकालीन थे। मतलब वीरसेन सुकेत के राजा थे जिन्होंने सुकेत की स्थापना की थी और वीरसेन के समकालीन थे राजा भूपाल। और राजा भूपाल को जो था वो राजा वीरसेन ने जो था वो बंदी बना लिया था। तो यहाँ से आपको ये जानकारी पता चल गई कि किस राजा ने सुकेत के किस राजा ने कुल्लू के राजा भूपाल को बंदी बनाया था, तो सुकेत के राजा वीरपाल के द्वारा बंदी बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, बुसहर ने राजा केहरी सिंह और तिब्बत के मध्य किस वर्ष संधि हुई? तो बुसहर के राजा केहरी सिंह और तिब्बत के बीच में आपको पता है एक संधि हुई थी। ये संधि कब हुई थी? ये संधि हुई थी सतारहवीं शताब्दी में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स का ऑप्शन डी जो है वो सही है। सेवनटीन सेंचुरी में ये संधि हुई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कहूँगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए बुसहर के बारे में अगर थोड़ी सी हम बात करें तो बुसहर रियासत की स्थापना श्री कृष्ण के पुत्र प्रद्युमन ने की थी, ये माना जाता है। और बुसहर के राजा चतर सिंह थे, इन्होंने अपनी राजधानी कामरू से सराहन को शिफ्ट की थी और टेंथ सेंचुरी में इन्होंने अपनी राजधानी शिफ्ट की थी। बुसहर के राजा केहरी सिंह थे जिनको अजानुबाहु कहा जाता था। अजानुबाहु की उपाधि, अजानुबाहु और छत्रपति का खिताब भी इनको दिया गया था। तो छत्रपति का खिताब इसको किसने दिया था? राजा केहरी सिंह को औरंगजेब के द्वारा छत्रपति का खिताब दिया गया था। लवी मेला भी केहरी सिंह के द्वारा ही शुरू किया गया था। और बात करें कि राम बुसहर की जो राजधानी थी वो सराहन से रामपुर को किसने स्थानांतरित की? तो राजा राम सिंह के द्वारा जो था वो बुसहर की राजधानी सराहन से रामपुर को शिफ्ट की गई थी। जब गोरखाओं का आक्रमण हुआ था तो उस समय बुसहर के राजा थे राजा महेंद्र सिंह और बुसहर के राजा शमशेर सिंह थे। जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, अठारह को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इन्होंने अंग्रेजों का साथ देने से साफ इनकार कर दिया था। और बुसहर के जो अंतिम राजा थे वो थे राजा पदम सिंह। तो ये बिल्कुल आसान सी जानकारी है, जस्ट रिवाइज करना हमारा एक मोटिव था जो हमने रिवाइज कर ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं सदी की पहली चौथाई के दौरान गोरखाओं और अंग्रेजों के मध्य किस स्थान पर निर्णायक युद्ध हुआ? तो नाइनटीन्थ सेंचुरी की बात की जा रही है कि नाइनटीन सेंचुरी की जो पहली चौथाई थी, मतलब स्टार्टिंग में मान के चलिए आप कि गोरखाओं और अंग्रेजों के मध्य में जो था वो निर्णायक युद्ध हुआ था, वो कहाँ पर हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर 67 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर है। जातक हिल्स पर ये युद्ध हुआ था। जातक हिल्स, ये आप याद रखिएगा, जातक हिल्स पर ये युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंडूर रियासत के शासक वंश की स्थापना किसने की? हंडूर की बात करें, हिंडूर किसका नाम है? नालागढ़ का पुराना नाम है हिंडूर, ठीक है, ये तो आपको पता है। तो इसकी स्थापना की गई थी राजा अजीत चंद के द्वारा। ऑप्शन बी जो है क्वेश्चन नंबर 68 का सही आंसर है। अजीत चंद ने जो था वो हिंडूर की स्थापना की थी। बिलासपुर से ही ये अलग हुए थे, जो बिलासपुर रियासत थी वहीं से ये अलग हुए थे और इन्होंने हंडूर रियासत की स्थापना कर दी थी। प्रेजेंट टाइम में हंडूर को नालागढ़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी में ही देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, किन दो ठकुराइनों को 1896 ईस्वी में जुब्बल रियासत के अधीन कर दिया गया था? अच्छा, उससे पहले अगर हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करें उससे पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। ठीक है, तो क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, किन दो ठकुराइनों को 1896 ईस्वी में जुब्बल रियासत के अधीन कर दिया गया था? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। सिक्सटी नाइन का डी जो है राविनगढ़ और ढाडी जो है वो सही आंसर है। इन दो रियासतों को जो है, ठकुराइनों को जो है 1896 ईस्वी में जुब्बल के अधीन जो था वो कर दिया गया था। बात कर लेते हैं जुब्बल रियासत की। तो देखिए, जुब्बल रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जुब्बल रियासत की स्थापना राजा करमचंद के द्वारा की गई थी। इन्होंने इलेवन नाइन्टी फाइव में, मतलब ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में जो था वो जुब्बल की स्थापना जो थी वो की थी। ये भी आपको पता होना चाहिए कब की थी। जुब्बल के एक राणा थे जिनका नाम था पूर्णचंद। तो राणा पूर्णचंद को ब्रिटिश सरकार ने राणा की उपाधि जो थी वो दी थी, ये भी आप याद रखिए। और जुब्बल रियासत के एक शासक थे जिनका नाम था भगत चंद। भगत चंद को जो था वो 1918 में राजा का खिताब जो था वो दिया गया था। और जुब्बल रियासत के जो अंतिम शासक थे वो थे दिग्विजय चंद। दिग्विजय चंद इसके अंतिम शासक थे। और जुब्बल ग्यारह पंद्रह अप्रैल 1948 में जो था वो महासू जिले में मिल गया था। तो ये बेसिक सी जानकारी आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, अभी हमने डिस्कस किया तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, 1857 में सैन्य विद्रोह के दौरान बुशहर रियासत के किस राजा ने अंग्रेजों के प्रतिकूल व्यवहार किया? मतलब उनके अनुकूल वो नहीं रहे थे, उनके अपोजिट चले गए थे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का मैंने अभी आपको बताया, ऑप्शन ए, सेवेंटी का ऑप्शन ए शमशेर सिंह जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, निम्नलिखित में से किसे लाहौर षड्यंत्र षड्यंत्र केस में मृत्यु दंड दिया गया जिसे बाद में आजीवन कारावास में बदल दिया गया था? तो यहाँ के एक ऐसे विद्रोही थे जिनको मृत्युदंड दे दिया गया था, परंतु बाद में उनकी वाइफ के द्वारा रिक्वेस्ट की गई थी और उसको कारावास में, आजीवन कारावास में बदल दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन का ऑप्शन ए, हृदय राम जो थे वो ऐसी एक शख्सियत थे, ऐसे एक महान व्यक्ति थे। इन्होंने लाहौर से लाहौर षड्यंत्र जो हुआ था इसमें इनको मृत्युदंड दिया गया, परंतु इनकी वाइफ के अनुरोध पर, इनकी रिक्वेस्ट पर इस, इसको जो था वो बाद में आजीवन कारावास पर बदल दिया गया। Question number seventy two, Narendra Mandal जिसको चैम्बर ऑफ प्रिंसेस भी कहते हैं उसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और आप लोगों को अब इसका आंसर पता भी होगा। ऑप्शन सी 1921, 1921 इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 72 का option C. Question number 73, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अनुसूचित जातियों की आबादी का प्रतिशत सबसे कम है? यहाँ पर पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 73 को आप एक बार इंग्लिश में भी देख लीजिए। According to 2011 census, which district of Himachal Pradesh has the lowest scheduled caste population?
तो सबसे कम शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन मैंने आपको बताया था कहाँ पर है, लाहौल स्पीति में स्थित है। लाहौल स्पीति यहाँ पर परसेंटेज पूछा गया है, लोएस्ट परसेंटेज, तो लाहौल स्पीति में सबसे कम है। अभी हमने पिछले कल ही एक वीडियो डिस्कस की थी जिसमें हमने रिलीजन के बारे में डिस्कस किया था। जो हमने ओवरऑल हिमाचल का जो एक महीने का गिरिराज कंपाइल करके हमने डिस्कस किया था गिरिराज न्यूज़पेपर, उसमें मैंने आपको जितने भी रिलीजन थे, सिख, हिंदू, क्रिश्चियंस, मुस्लिम्स, उन सभी के बारे में बताया था। और उससे पहले जब हमने एचपी करंट अफेयर बूस्टर की वीडियो डिस्कस की थी तो उसमें हमने ये सब डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देख लेते हैं, which mountain pass is located at the highest altitude. तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा माउंटेन पास ऐसा है जो सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। सबसे अधिक ऊंचाई पर परांगला एक माउंटेन पास है, ऑप्शन बी सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का। ये सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोडरा कवार और सांगला किन्नौर के बीच कौन सी झील स्थित है? जो डोडरा कवार है, सांगला है किन्नौर में, यहाँ पर कौन सी झील जो है वो स्थित है? तो यहाँ पर गढ़ासरू झील जो है वो स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। गढ़ासरू झील के बारे में आपको पता है। तो ये क्वेश्चन आई थिंक एलाइड में भी पूछा जा चुका है जहाँ तक मुझे याद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे कुछ नदियों और उनकी सहायक जलधाराओं के नाम दिए गए हैं, इनमें से बेमेल को पहचानिए, जो सही नहीं है वो आपको पहचानना है। ठीक है, तो यमुना में कहा गया है कि क्या ये जलाल की सहायक नदी है, जलाल यमुना की सहायक नदी है, आंध्रा क्या सतलुज की है, स्पिन क्या ब्यास की है और मियार क्या चिनाब की। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर है। आंध्रा, आंध्रा किसकी सहायक नदी है? आंध्रा जो है वो यमुना की सहायक नदी है, ये आपको याद रखना है यहाँ से। वैसे अगर आंध्रा नदी के बारे में आप जानेंगे तो आंध्रा नदी के बारे में ये बात आपको पता होनी चाहिए कि आंध्रा जो है वो पब्बर की सहायक नदी है और पब्बर जो है वो यमुना की सहायक नदी है। आंध्रा नदी जो है वो, या फिर आंध्रा नदी कह लीजिए या जलधारा कह लीजिए, ये निकलती कहाँ से है? ये एग्जैक्टली निकलती है चिड़गांव विलेज है डिस्ट्रिक्ट शिमला में, वहाँ कहीं से ये निकलती है। और आंध्रा पब्बर की सहायक है, पब्बर यमुना की। तो पब्बर कहाँ से निकलती है? पब्बर, पब्बर जो है वो चंद्रनाहन से निकलती है। चंद्रनाहन झील है डिस्ट्रिक्ट शिमला में, यहाँ से ये निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पब्बर नदी को पॉस्चर करती है। देखिए यहाँ पर अभी मैंने डिस्कस किया और अभी ये क्वेश्चन आ गया। ऑप्शन सी सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन का। सेवेंटी सेवन का ऑप्शन सी चंद्रनाहन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, शिकारी देवी वन्य प्राणी शरण स्थल हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के किस कस्बे के पास स्थित है? यहाँ पर आपको बताना है कि शिकारी देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो मंडी में स्थित है, ये आपको पता है, परंतु कौन से टाउन के समीप ये स्थित है? तो ये सुंदरनगर टाउन के समीप स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट का ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, सुंदरनगर के समीप ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, फुलैच त्यौहार हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र के, किस क्षेत्र से प्रमुख रूप से जुड़ा है? फुलैच फेस्टिवल कहाँ से जुड़ा हुआ है? आपको पता है किन्नौर से जो है वो जुड़ा हुआ है।
सेवेंटी नाइन का ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। किन्नौर से जुड़ा हुआ त्यौहार है फुल्लैच। चंबा का मिंजर मेला किस दिन शुरू होता है? चंबा का मिंजर मेला कब शुरू होता है? कई बार मैंने आपको बताया है, जब भी हम फेयर और फेस्टिवल डिस्कस करते थे तब चंबा का नाम आता था। चंबा का मिंजर मेला जो है वो second Sunday of Shravan month को शुरू होता है और third Sunday of Shravan month को समाप्त हो जाता है। सावन महीने के दूसरे रविवार को ये शुरू होता है। ऑप्शन बी सही आंसर है, second Sunday of Shravan month. ये आप याद रखिएगा। और ख़त्म कब होता है तो third Sunday of Shravan month को ये समाप्त हो जाता है। Question number eighty one eighty one देखते हैं हम हमारे पास क्या है। निम्नलिखित में से कौन चित्रकार चित्रकला कलम केशव दास की रसिक प्रिया नायक नायिका प्रसंग के बारे में है? तो अगर बात करेंगे इस चित्रकला के बारे में तो क्वेश्चन नंबर 81 का सी सही आंसर है। ये अर्की इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ये इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 82 है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर पैगोडा शैली में बना है? तो पैगोडा शैली में कौन सा बना है? हडिम्बा मंदिर जो कि मनाली में स्थित है, वो पैगोडा स्टाइल में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कहा जाता है कि हिमाचल प्रदेश में लगभग कितनी सेवाएं पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट के अधीन या फिर इसके इसमें शामिल कर दी गई हैं। तो ये इसमें अगर आप बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 83 की तो ऑप्शन डी सही आंसर है, 187। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 187 इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 84 है, हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में किस स्थान पर भेड़ प्रजनन फार्म स्थित है? चंबा में कहाँ पर भेड़ प्रजनन फार्म स्थित है ये आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन बी सरोल में ये स्थित है। ठीक है, सरोल में तो हो गया डिस्ट्रिक्ट चंबा में। डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में भी एक भेड़ प्रजनन फार्म स्थित है। डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में कहाँ पर है ये आप कमेंट करके बता दीजिए, और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में कहाँ पर है ये भी आप कमेंट करके बता दीजिए। Question number 85, Suketi जीवाश्म पार्क हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑब्वियसली सुकेती कहाँ पर है? सुकेती डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 85 का ऑप्शन सी सही आंसर है, सिरमौर में स्थित है ये सुकेती जीवाश्म पार्क। क्वेश्चन नंबर 86 जो है वो है शिमला शहर की बेंटनी कोठी जिसे ग्रीष्मकालीन महल के रूप में प्रयोग किया जाता है किस रियासत की थी? तो ये कौन सी रियासत की थी? बेंटनी कैसल जिसको कहते हैं। बेंटनी कैसल की अगर बात करेंगे आप तो ये सिरमौर रियासत की थी। क्वेश्चन नंबर 86 का ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, 86 का डी सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, जुलाई 1939 ईस्वी में किसने श्री धामी प्रेम प्रचारणी सभा की स्थापना की? तो धामी प्रेम प्रचारणी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसकी स्थापना जो थी क्वेश्चन नंबर 87 का ऑप्शन बी भागमल सोहटा जो है वो सही आंसर है। भागमल सोहटा के द्वारा धामी प्रेम प्रचारणी सभा की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर 88 है, हिमाचल प्रदेश में सीमांत जोतों का प्रतिशत लगभग कितना है? तो यहाँ पर पूछा गया है सीमांत को अगर आप हिंदी में देखेंगे तो सीमांत को कहा जाता है what is the approximate percentage of marginal holding in Himachal Pradesh. तो मार्जिनल की बात की जा रही है, कितना है इनका? तो क्वेश्चन नंबर 89 का ऑप्शन डी 69.78 जो है वो सही आंसर है। ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 89, in which district of Himachal Pradesh is Beradol solar power project, जो कि 5 मेगावाट का है, वो कहाँ पर स्थित है? तो बेराडोल सोलर पावर प्रोजेक्ट 5 मेगावाट का है और ये डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में स्थित है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 है, बेटी है अनमोल योजना हिमाचल प्रदेश में कब लागू की गई या फिर कब शुरू की गई? तो बेटी है अनमोल योजना जो था वो लागू की गई थी। क्वेश्चन नंबर 90 का जो है वो ऑप्शन बी सही आंसर है, जुलाई 2010। जुलाई 2010 में ये बेटी है अनमोल योजना शुरू की गई। क्वेश्चन नंबर 91 है, किस भारतीय राष्ट्रपति ने दी ट्रिब्यूनल ईयर्स 1980-1996 पुस्तक लिखी थी? तो ये प्रणब मुखर्जी के द्वारा लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर 91 का ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ठीक है, तो यहाँ तक जब जो भी क्वेश्चन हमने डिस्कस किए वो थे एच पी जी के के क्वेश्चन। इस सेक्शन में हम एच पी जी के ही डिस्कस करेंगे। बाकी अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तब हम कंप्लीट QUESTION PAPER भी डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो that's all for today. Thank you for watching the video.